आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक करवाने के बाद मोदी सरकार ने एक और नया फरमान निकाला है। इस नए आदेश के मुताबिक अब वाहनों के दस्तावेजों यानी registration certificate, RC, driving licence, DL और पॉल्यूशन सर्टिफिकेट सहित अन्य दस्तावेज मोबाइल नंबर से लिंक कराना ज़रूरी हो जाएगा। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी की है। इसके मुताबिक 1 अप्रैल 2020 से नियम लागू हो जाएगा। हालांकि मंत्रालय की तरफ से इस संबंध में सुझाव भी मांगे गए हैं। 29 दिसंबर तक अपने सुझाव सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को भेज सकते हैं। इससे पहले केंद्रीय कैबिनेट के पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल को मंजूरी दी है। इस बिल का मकसद पब्लिक और प्राइवेट कंपनियों के लिए पर्सनल डेटा को रेगुलेट करने की व्यवस्था करना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार की मंशा है कि देश भर में वाहन के दस्तावेज से मालिक के मोबाइल नंबर से लिंक होने से गाड़ी चोरी या अन्य ज़रूरत के समय जानकारी जुटाने में आसानी मिलेगी। वाहन दस्तावेजों के साथ मोबाइल नंबर लिंक होने से गाड़ी की चोरी, खरीद फरोख्त पर अंकुश लगाने में मदद मिलेगी। वहीं वाहन डेटाबेस में मोबाइल नंबर दर्ज होने से जीपीएस के अलावा मोबाइल नंबर की मदद से किसी भी व्यक्ति की लोकेशन का पता किया जा सकता है। केंद्र सरकार और अन्य सरकारी संस्थाओं के पास सभी वाहनों और ड्राइविंग लाइसेंस का पूरा डाटा मोबाइल नंबर सहित उपलब्ध होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.